तो भाई कैसे हैं सब, मुझे लगता है सब ठीक होंगे। सो आज हम एक बात करेंगे टॉपिक पर जो मुझे लगता है आप लोगों के लिए काफ़ी एक हेल्पफुल टॉपिक होगा इस गाड़ी को लेकर। जी हाँ, ऐसी बात है कि देखिए जो कल हम इस गाड़ी को लेकर गए थे और हम गाड़ी में चार बंदे बैठे हुए थे। पहले गाड़ी को हमने मतलब सभी कंडीशन में आपको आगे चलते बताऊंगा कि देखिए सबसे पहले जो हम इस गाड़ी को एक नॉर्मल रोड पे जैसे सिंगल रोड होता है प्लेन वैसे पे चलाई, सब ठीक था, मैंने भी चलाया इसे। फिर इसके बाद थोड़े से हम जो रफ पैचेस से थोड़ा टूटा फूटा रोड था उस पर भी मैंने इसे चलाया। फिर उसके बाद मैं जो गाड़ी की मिडल रो मतलब बीच वाली सीटों पर बैठ गया और पीछे वाली सीटों चार लोगों के साथ हम थे। और आगे कुछ ऐसा था कि रोड बहुत ज़्यादा ही आप कहें कि ख़राब हो गया था। तो उस तरीके से जब हम गाड़ी में बैठे हुए थे कि चार लोगों के साथ रेनो triber में हम जा रहे थे, तो इस गाड़ी ने मुझे काफ़ी निराश कर दिया इस बार। जी हाँ, वो कैसे, तो मैं आपको बताऊंगा कि देखिए मैं अपनी पहले वीडियो में आपको लेके जाऊँ तो मैं आपको कहता था कि मैं इसकी लास्ट रो पर बहुत ज़्यादा बैठता हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा भी लगता है इस गाड़ी में बैठना लास्ट रो पर। लेकिन अब देखिए जो मैंने इस गाड़ी से एक्सपीरियंस किया जो कल कल हम गए थे शाम को, तो उस टाइम पे मैंने ये देखा कि जब मैं इस गाड़ी के जो भी जो मिडल वाली सीट पे थी, ऐसे जो रफ पैचे टूटे फूटे रोड थे, बहुत ज़्यादा टूटे फूटे भी आप उसे कह सकते हैं कि ऐसा था कि जैसे हमारे आगे एक डिज़ायर चली हुई थी, स्विफ्ट डिज़ायर, तो वो ऐसा भी लग रहा था कि ये नीचे टच हो जाएगी, कुछ इस तरीके का मतलब रोड था। आप आइडिया लगा सकते हैं कि कैसे मैं बोल रहा हूँ। या triber तो चलिए थोड़ी ऊंची मिल जाती है तो अच्छे से निकल रही थी, और लेकिन जो उस गाड़ी ने मुझे तंग किया वो बात थी उसके सस्पेंशन। जी हाँ, जब मैं इसके आगे चला रहा था तब मैंने इतना कुछ बड़ा जो रोड गंदे नहीं थे लेकिन ठीक ही थे, तब गाड़ी ने काफ़ी अच्छा फीडबैक दिया। और मुझे लगता है कि मैं पहली बार ऐसे रोडों पे गया होगा इस रेनो triber में, और जो भी फ्रंट मिडल वाली सीट पे बैठ के। तो मैं आपको बताऊं कि जो इस गाड़ी में आगे चलाने का मज़ा है, काफ़ी अच्छा इस गाड़ी में मज़ा है। ये मुझे लगता है इस गाड़ी की सबसे बड़ी हाईलाइट इसकी जो इसका मज़ा है चलाने में वो ही है। आप ड्राइवर के लिए कह सकते हैं जो इसका हैंडल आसानी से चलता है, कुछ आप का हर एक बात मानता है उस तरीके चलती है। लेकिन जब मैं मिडल रो में इसके बैठा तो गाड़ी मतलब पूरी तरह से तंग करने लग गई। वो कैसे, क्योंकि देखिए इस गाड़ी का जो सस्पेंशन है ये मुझे लगता है शायद मैं अपने पहले वीडियो में बताया था कि आगे वाले सस्पेंशन आपको बहुत अच्छे सॉफ्ट मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे एब्जॉर्ब करते हैं जो रफ पैचेस में। लेकिन जो पीछे वाले हैं वो कुछ इस तरीके से बनाए गए हैं कि वो ज़्यादा लोड कैरी कर सके, मतलब ज़्यादा लोगों का वेट उठा सके। और देखिए हम गाड़ी में सिर्फ चार लोग थे, तो गाड़ी के लिए जो पीछे वाले सस्पेंशन थे वो इतने कुछ काम नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो थोड़े से बाउंसी जैसे होते हैं, थोड़े बड़े होते हैं। आप मुझे लगता है समझ रहे होंगे कि वो ऐसे हैं कि जब इसमें दबाव होगा तब वो अच्छे से अपना काम करेंगे, लेकिन क्योंकि एक एम पी भी है सात सौ तो लोगों के साथ, तो ये गाड़ी काफ़ी उछल रही थी उस जगह पर। और मेरा तो ऐसा लग रहा था कि मैं कहीं जो हमारी आपको पता होगा कि ओमनी भी हमारे पास है, बस उस जैसी फीलिंग कुछ मतलब पीछे वाले इससे सस्पेंशन से तो बहुत अजीब सी लग रहा था कि उछल उछल कर ऐसा लग रहा था कि पता नहीं हम किसी बस में ही चल रहे हैं, ऐसा कुछ फ्लो आ रहा था इस गाड़ी में जो चार लोगों के साथ। तो ये दिक्कत मुझे काफ़ी लगी सस्पेंशन के साथ इसके कि अगर आप ऐसे देखिए प्लेन रोड ओवर चलाएंगे तब इसके सस्पेंशन काफ़ी अच्छा, लेकिन ऐसे भी तो ऐसा लग रहा था कि पीछे से गाड़ी बहुत ज़्यादा उछल रही है, उछल उछल कर आपको पता होगा गाड़ी में कुछ ज़्यादा धचके ये उछलते हैं तो कुछ अजीब सी ही आती है अंदर से भी, शरीर भी कुछ ऐसा थकता थकना शुरू कर देता है। तो ये बात मुझे इस गाड़ी की काफ़ी अजीब सी लगी कि देखिए अब हम तो इस गाड़ी को पूरी तरह से सेवन सीटर के लिए यूज़ तो करते नहीं है, लेकिन करते भी हैं तब तो काफ़ी अच्छी चलती है। लेकिन ऐसे कुछ रफ पैचेज पर आप भी अगर ऐसा सोच रहे हैं कुछ ऐसी जगह पर तो देखिए थोड़ी सी गाड़ी से आपको फीडबैक कम मिलेगा सस्पेंशन से, वो आपको थोड़ा बहुत तंग भी करेंगे। अगर आप कम लोगों के साथ इस रेनो triber को चलाएंगे, थोड़ी ऑफ रोडिंग वगैरह करेंगे तो पीछे वाले सस्पेंशन से ये हर बार सोच ले कि आपको फीडबैक काफ़ी कम मिलेगा। लेकिन भैया अगले वाले से कंपेयर करें तो अगले वाले काफ़ी अच्छी सस्पेंशन है, चलाने में आपको काफ़ी मज़ा आएगा। हाँ, अगर गाड़ी में आप ऐसे छः सात लोग या फिर लोड हो लोड के साथ हो, मतलब ज़्यादा लोगों का वेट भी ज़्यादा हो, तो उस हिसाब से इसके सस्पेंशन जो बनाए गए हैं तो उस तरीके के लिए काफ़ी अच्छे हैं। कहने का मतलब यह था कि अगर आप इसे कम लोगों के साथ या कम लोड के साथ चलाते हैं कुछ ऐसे जो टूटे फूटे रोडों पर, तो गाड़ी आपको पीछे से थोड़ी सी बाउंसी देखने में मिल जाती है। ये जिनके पास गाड़ी होगी मुझे लगता है उनको पता होगी ये बात। तो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, आपको थोड़ा सा नॉलेज देना चाहता था कि देखिए ऐसी एक बात है इस गाड़ी को लेकर, कम लोगों के साथ चलाएंगे तो आगे से तो काफ़ी चलते हैं, लेकिन पीछे से इसके जो सस्पेंशन है वो थोड़े ऐसे हैं कि वो ज़्यादा लोड उठा सके, तो इस वजह से वो थोड़े बहुत बाउंसी होते जाते हैं ऐसे अगर टूटे फूटे रोड हो। बाकी नॉर्मल रोड हो तब तो ये काफ़ी अच्छी चलती है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।